अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज के दिन HEC Merit list का क्या न्यू अपडेट है और मेरिट लिस्ट का क्या मतलब आखिर बात क्या है? आज तक स्टूडेंट समझ नहीं रहे कि मेरिट लिस्ट कब लगेगा और HEC वाले क्यों नहीं कर रहे। तो देखें, आज के दिन के हिसाब से पहली बात तो ये है कि HEC का जो लिस्ट है ना, जो फाइनल लिस्ट है, वो आज से तीन हफ्ते पहले, ठीक है, तीन हफ्ते पहले ये लिस्ट तैयार होके बना हुआ मौजूद है। जब से रिमूव हुआ था वेबसाइट से, उसके दो दिन बाद बन गया था, ठीक है, लिस्ट रेडी है, लेकिन इसको पब्लिश नहीं किया जा रहा। ठीक हो गया। अब क्या वजूहात हैं बताता हूँ। अगली बात, HEC का एक मतलब एक केस चल रहा था HEC पे, जो कि स्टूडेंट्स ने किया था कि एमडी कैट से रिलेटेड कोई मार्क्स है वो अपडेट नहीं होने चाहिए, ठीक है, वो ठीक है, वो सबके फ़ायदे की बात थी। लेकिन उससे हट कर इन लोगों ने क्या किया कि उनका फ़ैसला जो है आ, परसों के बाद, मतलब अभी दो दिन गुजर गए, तो पिछले प्रीवियस टू डेज़ जो गुजरे उनका डेट था कि वो क्या करेंगे, फाइनल अपना फ़ैसला कोर्ट जो है वो दे देगा। लेकिन कोर्ट ने ये फ़ैसला नहीं दिया और इसको मज़ीद एक्सटेंड किया 25 मई तक। अब ये 25 मई तक क्या फ़ैसला होगा या मज़ीद आगे जाएगा, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है, कुछ नहीं कह सकते, लेकिन अपडेट यही है। दूसरी बात, लिस्ट बिल्कुल रेडी है। HEC का जो प्रेसिडेंट है, सदर है, ठीक हो गया, एच एस सी के जो प्रेसिडेंट है वो तो बिल्कुल सो रहा है, ठीक है, उसको डिस्टर्ब नहीं करें, गर्मियां हैं, एसी चल रहा होगा, ठीक है। सेकंड बात, HEC के जो मेंबर्स हैं उनको क्या हो गया, वो मर चुके हैं, ठीक है। और जो स्टूडेंट्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं ना, उनको बोलते हैं कि स्टूडेंट्स हमारे लिए क्या है। जब भी HEC का बंदा या कोई लीडर जब भी स्टूडेंट से रिलेटेड अपने फ़ायदे की बुनियाद पे कोई बात करने लगते हैं तो वो हमेशा एक ही सेंटेंस इस्तेमाल करते हैं कि students are cream of nation.
ठीक है, याद रखना ये बात। Students are cream of nation, लेकिन मैं उनको ये कहूँगा कि सर इन क्रीम्स को आपने आइसक्रीम कर दिया, ठीक है, स्टूडेंट्स पिघल चुके हैं, ये आइसक्रीम बन गए गरीब, ठीक है। अब इनकी एक्सपेक्टेशंस, इनकी प्लानिंग्स, ना इनसे मज़ीद पढ़ा जा रहा है, ना इनसे मज़ीद वेट हुआ जा रहा है। इनके फैमिलीज़ जो हैं, इनके पेरेंट्स हैं, कहाँ कहाँ से जो है मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों को, अपने बच्चियों को पढ़ा रहे हैं। इवन के उनके फ़ीस दी है उन्होंने, अब वेट कर रहे हैं कि एक मेरिट लिस्ट आ जाए, उनको पता हो कि बेटा या बेटी सिलेक्शन हुई या नहीं हुआ। अगर नहीं हुआ या नहीं हुई तो कम से कम वो अपना एक और डायरेक्शन तो चला लेंगे ना। आप उनको अभी तक डरा रहे हैं कि आपका है या नहीं है, क्वेश्चन मार्क किया हुआ है सब कुछ, तो बिल्कुल ये नाइंसाफ़ी है। रिक्वेस्ट करता हूँ मैं HEC, मुझे नहीं पता ये वीडियो कितने लोग तक देखेंगे, कितने लोगों तक जाएगा, लेकिन मे बी कभी भी अगर ये वीडियो मेरी हायर अथॉरिटी के पास जाता है तो उनसे ये रिक्वेस्ट ज़रूर है कि प्लीज़ इतना ख्याल रखें कि स्टूडेंट्स हैं, अपने बच्चे का आप जैसे सोचते हैं आप वैसे तो बिल्कुल हमारा नहीं सोच सकते हैं, लेकिन इंसानियत के हद तक थोड़ा सा ख्याल रखें कि स्टूडेंट्स हैं, इनके जो भी एक्सपेक्टेशंस हैं, इनके भी ख्याल हैं, इनकी भी सोच है, इनके भी जो है एक टारगेट्स होते हैं, तो उनका थोड़ा एहतराम करें, उनका थोड़ा ख्याल रखें, ताकि ये भी जाकर जो आप लोग बोलते हैं ना क्रीम ऑफ the nation, ये आइसक्रीम बनने से बच जाए, ठीक है। तो ये भी <laughs> सॉरी आइसक्रीम बोल रहा हूँ, लेकिन क्या कर सकते हैं, ये सही है, ठीक है। लेकिन हायर अथॉरिटी जो है वो हायर अथॉरिटी होते हैं, लेकिन हायर इंसान तभी बनता है जब उनके अंदर इखलाक, मैनर, सोच, समझ तब भी आ जाए। मैं अक्सर कहता हूँ कि आपकी डिग्री कभी भी काम नहीं आएगी जब तक आपके अंदर इखलाक, मैनर, समझ, छोटे बड़े की तमीज़, कहाँ क्या बोलना है वो जो है मैनर्स नहीं होते। आप जितना भी बड़ा डॉक्टर बन जाएं, आप जितना भी बड़ा एक वकील बन जाएं, आप जितना भी बड़ा लीडर बन जाएं, लेकिन आप याद रखें आप हमेशा ज़ीरो हैं, आप हीरो कभी नहीं बन सकते। तो विदाउट बिहेवियर आप कुछ भी नहीं हैं, लेकिन विदाउट बिहेवियर आप कुछ भी नहीं है तो हमारे लीडर्स का बिहेवियर तो आप लोग सबके सामने है ना। तो जितने भी स्टूडेंट्स मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, और आपसे भी मैं इतना ही कहूँगा कि यार अपने लिए थोड़ा सा आवाज़ उठाएं, सोशल मीडिया में भी उठा दें, और ताकि आपके जो भी टाइम वेस्ट हो चुका है वो मज़ीद वेस्ट ना हो। तो बाकी मैं क्या कह सकता हूँ, मैं जस्ट आप लोगों को न्यू जो भी अपडेट आएगी मैं बता दिया करूँगा, लेकिन दुआ करता रहूँगा अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे। हमेशा यही वार्निंग से मेरी वीडियो ख़त्म होती है, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि आप लोगों ने हिम्मत नहीं हारना, हर मुश्किल के बाद आसानी होता है, कोई नहीं, इंशाअल्लाह आपके हक़ में बेहतर होगा। टेंशन लेना छोड़ दें कि एम डी कैट की बुनियाद पे हुआ तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा। एम डी कैट की बुनियाद पे नहीं होगा, इसी HEC की बुनियाद पे होगा। और एक सवाल ये है, क्या HEC लिस्ट में जो स्टूडेंट्स के नाम आए थे क्या उससे हटकर भी नाम आ सकते हैं? जी बिल्कुल आ सकते हैं, ठीक है, तो टेंशन नहीं लेनी। तो बस इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके हक़ में बेहतर करेगा। दुआओं में याद रखें। बहुत शुक्रिया, thank you.